आज हम और आप सन उन्नीस सौ सत्तर में रिलीज उस कल्ट क्लासिक फिल्म के रोमांचक सफर पर चलेंगे जिसके निर्माण के लिए the great showman Raj Kapoor साहब ने अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया था। जी हाँ, यह फिल्म है मेरा नाम जोकर।
कहता है जोकर सारा जमाना, आधी हकीकत आधा फसाना। चश्मा उतारो फिर देखो यारो, दुनिया नई है चेहरा पुराना।
के ए अब्बास यानी ख्वाजा अहमद अब्बास के द्वारा लिखी गई इस कालजयी फिल्म में Raj Kapoor साहब ने निर्माण, निर्देशन, अभिनय और न जाने कितने ही कामों को अकेले ही संभाला था। भारतीय फिल्म इतिहास के बेहतरीन फिल्मों में शुमार इस फिल्म के मुख्य कलाकार थे Raj Kapoor, Manoj Kumar, Dharmendra, Rajendra Kumar, Rishi Kapoor, Simi Garewal, Padmini, Kseniya Ryabinkina, Dara Singh, Om Prakash, Rajendra Nath, Achla Sachdev इत्यादि। महान संगीतकार जोड़ी शंकर जयकिशन के अविस्मरणीय संगीत से सजी हुई कुल नौ गाने इस फिल्म में रखे गए थे। इन गीतों में अपनी शब्दों का जादू बिखेरा था कवि गोपाल दास नीरज, Shailendra, Hasrat Jaipuri, Prem Dhawan और Shailly Shalendra ने। आजकल के उत्तेजक गीत संगीत के दौर में एक अलग ही सुकून देने वाले इन गीतों में अपनी सुमधुर आवाज से सम्मोहन पैदा किया था मुकेश, मोहम्मद रफ़ी, मन्ना डे और आशा भोसले ने। छियालीस मिनट और छत्तीस सेकंड की कुल लंबाई वाली इस एल्बम के नौ गानों में से कई गाने आपको आज भी रेडियो, टीवी, इंटरनेट इत्यादि में देखने सुनने को मिल जाएंगी। खास करके Jeena yahan marna yahan, जाने कहाँ गए वो दिन तथा कहता है जोकर सारा जमाना, आधी हकीकत आधा फसाना। चलिए अब थोड़ी सी नज़र डाली जाए फिल्म की कहानी पर। फिल्म की कहानी बुनी गई है राजू नामक एक नवयुवक के इर्द गिर्द, जो अपने पिता की तरह ही जोकर बनकर इस दुनिया को हंसाना चाहता है। फिल्म राजू के बचपन से लेकर जवानी तक के सफर को दिखाती है और इस दौरान उसके जीवन में तीन तीन लड़कियां आती हैं, परंतु हर बार परिस्थितियां कुछ ऐसी बन जाती हैं कि किसी के साथ भी राजू अपने रिश्ते को आगे नहीं बढ़ा पाता है और उसका जीवन अपार दुखों से भर जाता है। इन परिस्थितियों में भी राजू अपने दिल के गहरे घावों को छुपाते हुए दुनिया को हंसाता है। फिल्म की कहानी वास्तव में अत्यंत ही मार्मिक है, जिसे देखकर आपकी आंखों में बरबस ही आंसू आ जाएंगे। चलिए अब आपको रूबरू करवाते हैं फिल्म से जुड़े कुछ किस्से और कहानियों से।
भारतीय फिल्म इतिहास के सबसे लंबी फिल्मों के शीर्ष पर शुमार होने वाली इस फिल्म की कुल लंबाई थी दो सौ चौवालीस मिनट, अर्थात चार घंटे और चार मिनट। फिल्म की इतनी लंबाई को देखते हुए इसे दो मध्यांतरों के साथ रिलीज किया गया था। यहाँ बताता चलूं कि इससे पहले भी Raj Kapoor ने सन उन्नीस सौ चौंसठ में एक काफी लंबी फिल्म बनाई थी। फिल्म का नाम था संगम और इस फिल्म को भी दो मध्यांतरों के साथ रिलीज किया गया था। फिल्म संगम की कुल लंबाई थी दो सौ अड़तीस मिनट, यानी फिल्म मेरा नाम जोकर से छह मिनट कम। सन उन्नीस सौ चौंसठ में जब फिल्म मेरा नाम जोकर बननी शुरू हुई थी तो Raj Kapoor ने सोचा भी नहीं था कि फिल्म दिन प्रतिदिन इतनी लंबी होती जाएगी। फिल्म के शूटिंग के दौरान लेखक के अब्बास और Raj Kapoor को नए नए आइडियाज आते गए और फिल्म लंबी होती चली गई, परंतु इसके साथ साथ फिल्म का बजट भी बढ़ता गया और बात यहां तक पहुंच गई कि Raj Kapoor ने अपने बंगले को भी गिरवी रख दिया। कड़ी मेहनत से फिल्म को पूरा करके और एक सुनहरे भविष्य की उम्मीद में Raj Kapoor ने इसे सन उन्नीस सौ सत्तर में रिलीज कर दी, परंतु कुछ ही दिनों में फिल्म बॉक्स ऑफिस पर औंधे मुंह गिरी और Raj Kapoor का जीवन एक साथ ही कई विपत्तियों से घिर गया। फिल्म की लंबाई को घटाकर सन उन्नीस सौ अस्सी में इसे फिर से रिलीज किया गया और इस दफे फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सफलता के नए कीर्तिमान स्थापित कर दिए। अगर आप Raj Kapoor के द्वारा बनाई गई सबसे अच्छी फिल्मों की बात करेंगे तो उस सूची में फिल्म मेरा नाम जोकर शीर्ष पर होगी। भारत में रिलीज के दो सालों के बाद सन उन्नीस सौ बहत्तर में इस फिल्म को सोवियत संघ रूस में भी रिलीज किया गया था। फिल्म को देखकर रूसी समीक्षकों और दर्शकों ने काफी सकारात्मक प्रतिक्रिया दी थी। वहां शुरू में पूरी फिल्म एक ही बार में रिलीज की गई थी, परंतु बाद में फिल्म की लंबाई को देखते हुए इसके कहानी के तीन भागों के अनुसार फिल्म को भी तीन अलग-अलग भाग में रिलीज किया गया। यहाँ बताता चलूं कि Raj Kapoor भारत के साथ-साथ रूस में भी समांतर रूप से लोकप्रिय थे। आज भी जब आप रूस जाएंगे और किसी भारतीय कलाकार की बात करेंगे तो रूसी लोग झट से Raj Kapoor का नाम ले लेंगे। Raj Kapoor के साथ साथ फिल्म स्टार मिथुन चक्रवर्ती के भी लाखों प्रशंसक आपको रूस में मिल जाएंगे। मेरा नाम जोकर वह पहली फिल्म थी जिससे Raj Kapoor के मंझले बेटे Rishi Kapoor ने बाल कलाकार के रूप में पर्दे पर पदार्पण किया था। फिल्म में Rishi Kapoor ने Raj Kapoor के बचपन की भूमिका निभाई थी। Rishi Kapoor को लेकर एक बात यहाँ आपको बता दूं कि मेरा नाम जोकर के फ्लॉप होने के बाद Raj Kapoor ने काफी कम बजट की एक अन्य फिल्म बनाई और फिल्म के लीड रोल के लिए चुना Rishi Kapoor और डिम्पल कपाड़िया को। और यह फिल्म जब सन उन्नीस सौ तिहत्तर को रिलीज की गई तो काफी बड़ी हिट साबित हुई और इस फिल्म ने इतनी कमाई कर ली कि राज साहब के सारे कर्जे चुक गए थे। क्या आपको याद आया यह फिल्म? जी हाँ, यह फिल्म थी बॉबी।
फिल्म मेरा नाम जोकर के कई दृश्य अपने दौर के हिसाब से काफी एडवांस थी। खास करके अभिनेत्री Padmini और सिमी गरेवाल पर भीगे कपड़ों में फिल्माए गए कुछ दृश्य जो कि आज भी आपको असहज कर देंगी। फिल्म में रूसी अभिनेत्री Kseniya Ryabinkina और Raj Kapoor पर फिल्माए गए कुछ चुंबन दृश्य भी आपको देखने को मिलेंगी, जो कि उस दौर के हिसाब से वास्तव में काफी एडवांस थी। हालांकि जब आप ये फिल्म देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी कि ये दृश्य फिल्म में यूं ही शामिल नहीं थे, अपितु ये कहानी की मांग थी। जब आप Raj Kapoor साहब की फिल्म के गानों पर गौर करेंगे तो पाएंगे कि उनकी फिल्मों में लता मंगेशकर के द्वारा गाई गई कोई ना कोई गीत अवश्य ही शामिल रहता था, परंतु इस फिल्म में लता मंगेशकर का गाया कोई भी गाना नहीं है। फिल्म के अधिकतर गाने लिखे थे Raj Kapoor साहब के सबसे प्रिय गीतकार Shailendra ने, परंतु फिल्म के एक गीत जाने कहाँ गए वो दिन को आधा लिखकर वो इस दुनिया को छोड़ गए। बाद में इस गीत को पूरा किया था Shailendra साहब के बेटे Shailly Shalendra ने। जब आप फिल्म को गौर से देखेंगे तो पाएंगे कि Raj Kapoor के दो अन्य पुराने फिल्मों के दृश्य इस फिल्म में शामिल किए गए हैं। जी हाँ, यह बात शत प्रतिशत सही है। ये दृश्य फिल्म के मशहूर गीत कहता है जोकर में शामिल किए गए हैं, जहां बायोस्कोप पर जब बच्चे फिल्म देखते हैं तो उन्हें फिल्म आवारा तथा श्री चार सौ बीस के मशहूर गीत आवारा हूं और प्यार हुआ इकरार हुआ देखने को मिलता है। फिल्म में राजू जिस सर्कस में जोकर का काम करता है उसका नाम है जेमिनी सर्कस। वास्तव में उन दिनों भारत में इस नाम का एक सर्कस काफी मशहूर था तथा उस सर्कस के कई सदस्य भी रूसी थे। फिल्म में रूसी सर्कस वाले की भूमिका में दिखी थी मशहूर रूसी अभिनेत्री Kseniya Ryabinkina, जो कि उन दिनों भारत में काफी मशहूर हुई थी। लोग उनको फिल्म में निभाए गए किरदार मरीना के नाम से ही पुकारते थे, क्योंकि कई लोगों को उनका वास्तविक नाम नहीं पता था और जिन्हें पता भी था वो ठीक से उनके नाम का उच्चारण नहीं कर पाते थे। यहाँ आपको बताता चलूं कि इन्होंने मेरा नाम जोकर के अलावा चिंटू जी नामक एकमात्र हिंदी फिल्म में काम किया था। यह फिल्म रिलीज हुई थी मेरा नाम जोकर के रिलीज के ठीक उनचालीस साल बाद, यानी सन दो हज़ार नौ में। चलिए अब बात करते हैं फिल्म को मिले अवार्ड्स की। हालांकि फिल्म जब रिलीज हुई थी तो उस वक्त दर्शकों तथा फिल्म समीक्षकों ने इसे उतना प्यार नहीं दिया था, परंतु फिल्म अच्छी होने का एक सबूत यह भी है कि उन दिनों फिल्म को कई अवार्ड से नवाजा गया था। फिल्म के संगीतकार शंकर जयकिशन, सिनेमेटोग्राफर राधु कर्माकर, गायक मन्ना डे, डायरेक्टर Raj Kapoor और साउंड रिकॉर्डिस्ट अलाउद्दीन खान कुरैशी को उस साल के फिल्म फेयर अवार्ड से सम्मानित किया गया था।
तथा बेस्ट चाइल्ड आर्टिस्ट के लिए Rishi Kapoor और बेस्ट सिनेमेटोग्राफर के लिए राधु कर्माकर को नेशनल फिल्म अवार्ड्स भी हासिल हुआ था। तो ये थी सन उन्नीस सौ सत्तर की कल्ट क्लासिकल फिल्म मेरा नाम जोकर से जुड़ी हुई किस्से और कहानियां। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं तथा ऐसे ही अन्य वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। अगर आप इस फिल्म को पूरा देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको दिल से धन्यवाद।